सुंदर रंग बिरंगे फूलों से देवी की उपासना की जाती है। देवी को फूलों के आभूषणों से सजाया जाता है, क्योंकि देवी को प्रिय है पुष्प। आइए जानते हैं कौन सी देवी को कौन से पुष्प प्रिय हैं। धार्मिक ग्रंथों के अनुसार भगवती गौरी को अपामार्ग विशेष प्रिय है। जितने लाल फूल, सफेद कमल, पलाश, तगर, अशोक, चंपा, मौलसिरी, मदार, कुंद, लोध, कनेर, आक, शीशम और अपराजित आदि के फूलों से भी देवी की पूजा की जाती है। इन फूलों में आक और मदार दो फूलों का निषेध भी मिलता है। हालांकि अन्य फूल न मिले तब ही इन दोनों का उपयोग करें। दुर्गा से भिन्न देवियों पर इन दोनों का उपयोग ना करें। आक और मदार की तरह दूर्वा, तिलक, मालती, तुलसी, भंगरैया और तमाल भी निषिद्ध हैं। इन फूलों के संबंध में तत्व सागर संहिता का कथन है कि जब शास्त्रों से विहित न मिल पाए तो निषिद्ध फूलों से पूजा कर लेना चाहिए। शमी, अशोक, कर्णिकार, गुमा, दोपहरिया, अगस्त, मदन, सिंधुवार, शल्लकी, माधवी आदि लताएं, कुश की मंजरियां, बिल्वपत्र, केवड़ा, कदम्ब, भटकटैया, कमल, ये फूल भगवती को प्रिय हैं।